दोस्तों, मैं हूं वसीम और अभी तक के वीडियो जो हम लोगों ने देखा है उसमें mivan shuttering का लगभग लगभग 80-90% कवर हो गया उसमें। तो अब हम लोग शुरू कर रहे हैं थ्री डी बनाना, mivan shuttering का थ्री डी बनाना। तो ये अपना वही सेम आर्किटेक्चरल प्लान है, उसी को हम लोग ओपन कर लेते हैं और इस वॉल का हम लोग थ्री डी इसमें shuttering करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। और अगर जो ये आर्किटेक्चरल प्लान चाहिए तो भी आप अपना Email Id कमेंट कर दें। और आपके पास रेविट नहीं है, ये ऑटोडेस्क रेविट है, आपके पास अगर जो नहीं है तो आप अपना Email Id कमेंट करें, मैं उसमें आपको लिंक दे दूँगा। तो वहाँ से आपको लाइसेंसिंग हो जाएगा, इंस्टॉल कर सकते हो, लाइसेंसिंग कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। तो इसमें हम लोग करते हैं रेविट में, यहाँ पे आप देख सकते हो ये आर्किटेक्चरल प्लान है। यहाँ पे आपको मिलेगा पेरी लिख करके यहाँ पे लास्ट में। ये जब आप इंस्टॉल करोगे रेविट तो इसमें उसमें नहीं रहेगा। तो आप अपना Email Id कमेंट करोगे तो मैं उसमें इस पेरी को कैसे डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है उसको, वो उसका भी लिंक हम मैं आपको सेंड कर दूंगा। तो आप अपने अपना Email Id comment section में जाकर कमेंट करें, मैं लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये हम लोग ओपन कर लेंगे पेरी, यहाँ पे पेरी ब्राउज़र में ओपन करेंगे। यहाँ पे आप देखो तो पेरी पेरी आर्टिकल कैटलॉग में वॉल फॉर्म फॉर्म वर्क है, कॉलम फॉर्म वर्क है, स्लैब फॉर्म वर्क है। तो हम लोग वॉल का कर रहे हैं अभी, तो वॉल हम लोग ओपन करेंगे। अब इसमें से हम लोग सेलेक्ट करेंगे कौन सा यूज़ करना है। तो हम लोग मैक्सिमो M M X eighteen panel का यूज़ करते हैं। वॉल के लिए हमें यूज़ करना है तो वन ट्वेंटी का ही देखते हैं, वन ट्वेंटी बाई सिक्सटी वाला यूज़ करते हैं हम लोग। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको प्रीव्यू शो करेगा। ये देख सकते हैं इसमें प्रीव्यू में आया है वन ट्वेंटी बाई फोर्टी फाइव, देखते हैं। तो इसमें सब में प्रीव्यू देखना होगा। प्रीव्यू देखने के ये टू सेवेंटी में देखते हैं, टू सेवेंटी बाई सिक्सटी ये वाला, इसको हम लोग सेट फैमिली कर लेते हैं। सेट फैमिली किया हमने। उसके बाद हम लोग यहाँ पे इसको डायरेक्ट जाके सिर्फ रख देंगे।
ये रख दिया। उसके बाद इसको क्लोज़ कर लेते हैं, इसको फिर एस्केप कर लेते हैं। इसको हम लोग पहले चेक कर लेते हैं। यहाँ पे कॉर्नर पे सबसे पहले लगता सॉफिट कॉर्नर लगता, तो वो हम लोगों ने अभी लगाया नहीं है। पहले क्या करते हैं, इसको पहले चेक कर लेते हैं ये सिक्स हंड्रेड का है या नहीं है। तो इसको यहाँ से हम लोग लेवल वन में जाके ओपन करके यहाँ से इसको थोड़ा सा मूव कर लेते हैं, क्योंकि अपना उधर लगेगा सॉफिट कॉर्नर लगेगा। तो हम इसको हमने मूव कर लिया है, इसका डायमेंशन हम लोग चेक कर लेते हैं। एनोटेट में लीनियर डायमेंशन यहाँ से यहाँ तक का सिक्स हंड्रेड का, आप देख सकते हो सिक्स हंड्रेड का पैनल है और ये सिक्स हंड्रेड का पैनल है। अभी अपना यहाँ पे लगाना है सॉफिट कॉर्नर लगाना है, तो हम लोग फिर से पेरी में जाते हैं। एक सॉफिट कॉर्नर, एक हमने ये तो बना लिया, एक सॉफिट कॉर्नर लगाएंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ कॉपी करते चले जाएंगे। सॉफ्ट कॉर्नर, आउटसाइड कॉर्नर, ये इनसाइड कॉर्नर है। यहाँ पे आउटसाइड कॉर्नर हमें चाहिए, इनसाइड कॉर्नर, इनसाइड कॉर्नर ये यहाँ पे है इनसाइड कॉर्नर, दो इनसाइड कॉर्नर है। इसमें पहले प्रीव्यू में देख लेते हैं क्या क्या इसमें है डिटेलिंग। एक ये है, देख सकते हो, ये जो एक तरफ हंड्रेड है, दूसरा तरफ ये ज़्यादा है, और दूसरा दूसरा क्या है, ये वाला है, दोनों तरफ सेम साइज़ है। तो इसमें आप देख सकते हो, इसमें सेल्फ वेट भी इसका आता है सारा, इसका जितना है डिस्क्रिप्शन, इतना मीटर स्क्वायर का आएगा, ये सारा इसमें डिटेलिंग दिया हुआ है। आप देख सकते हो यहाँ पे इंफॉर्मेशन में सारा डिटेलिंग इसका दिया हुआ है। तो हम लोग यूज़ कर लेते हैं, इसको ही यूज़ कर लेते हैं। सेट फैमिली किया, उसके बाद यहाँ पे इस कॉर्नर पे जाके हम लोग इसको रख दिया हमने। उसके बाद इसको क्लोज़ कर लेते हैं। और ये अभी देख सकते हो ये यहाँ पे है, इसको एस्केप बटन से एस्केप कर लिया हमने, एस्केप किया, दो बार, दो बार एस्केप कर लिया हमने। अब क्या करेंगे, ये वाला ये उधर जाके इसको अटैच कर देंगे इसमें, तो ये अटैच हो गया। अब देखेंगे हम लोग थ्री डी व्यू में, आप देख सकते हो थ्री डी व्यू में ये इसको थोड़ा सा मूव कर लेते हैं। ये आप देख सकते हो ये नीचे तक नहीं आया था, तो इसको हमने मूव कर लिया। Instant origin does not lie on the host face, इसको ये थोड़ा सा ज़्यादा नीचे हो गया, तो इसको फिर से सेलेक्ट करके हमें मूव करना होगा। यहाँ से हम लोग पकड़ के इसको मूव करा लेंगे यहाँ तक।
हम्म, ये अभी एक दूसरे से कनेक्टेड हो गया। अब क्या करते हैं, इसमें जहाँ जहाँ पे ये गैप दिख रहा है यहाँ पे इसमें होल्स होते हैं, तो यहाँ वेज और पिन का यूज़ करके इसको shuttering कर देते हैं। यहाँ से इधर से उधर एक पिन निकाल देते हैं, उसमें वेज डाल के ठोक देते हैं उसको, तो वो एक दूसरे से कनेक्टेड हो जाता है, मतलब एक दूसरे से कनेक्ट हो जाता है, नट बोल्ट कर देते हैं एक तरह से बोल सकते हो आप, वेज पिन का यूज़ करके उसको। तो आप देख सकते हो इसमें ये एक कॉर्नर हमने लगा दिया, उसके बाद पैनल लगा दिया, 600 का पैनल लगा दिया। अब इसको क्या करेंगे, ऊपर जो बचा हुआ है ये डेक प्लेट के साथ अगर जो 150 है तो 150 रहेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, डेक प्लेट के साथ लगा देंगे उसको, और उसे ज़्यादा होगा तो हम लोगों को यहाँ पे एक टी प्लेट लगाना होगा। तो हम लोग पहले ये मेन पैनल लगा लेते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे उसका। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से सिर्फ इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन है अपने पास, कॉपी है, और हम लोग इसको यहाँ से यहाँ से पकड़ के कॉपी कर लेंगे। यहाँ वैसे ही कॉपी करते चले जाएंगे पूरा नीचे तक, सेम वैसे ही सेम प्रोसेस यूज़ करेंगे। इसको कॉपी किया, यहाँ से पकड़ा, यहाँ पे रख दिया, फिर यहाँ से फिर इसको कॉपी कर सेलेक्ट किया, कॉपी किया, अभी सेलेक्टेड ही है, ये माउस बटन कॉपी किया, यहाँ से पकड़ा, यहाँ पे रख दिया। तो इस तरह से हम लोग कॉपी कर लेंगे। फिर से कॉपी किया, यहाँ से पकड़ा और यहाँ पे रख दिया। ये आप देख सकते हो ये बनते जा रहा है। उसके बाद लास्ट में सिर्फ क्या करेंगे, सिर्फ कॉर्नर लगा देंगे। फिर ये यहाँ से कॉपी किया, यहाँ से पकड़ा और यहाँ पे रख दिया। अब लास्ट में क्या करेंगे, कॉर्नर अब यहाँ पे लगाना है, तो ये थ्री डी व्यू ऑन कर लेते हैं पहले। ये थ्री डी व्यू है, देख सकते हो आप थ्री डी व्यू। इसको थोड़ा सा घुमा लेते हैं, हल्का सा रोटेट कर लेते हैं। ये shuttering अपना ये देख सकते हो, ये इस वॉल के लिए shuttering हो गया, ये थ्री डी shuttering हो गया इस वॉल के लिए। अभी सिर्फ यहाँ पे एक कॉर्नर लगाना है, इनसाइड कॉर्नर। तो मैंने फिर से यहाँ से इनसाइड कॉर्नर लिया। यहाँ पे आप देख सकते हो दो इनसाइड कॉर्नर है, एक यहाँ पे ये वाला है जो कि ये इधर का साइज़ हंड्रेड है और एक तरफ लंबा साइज़ है, तो हम लोग ये वाला ले रहे हैं अभी। और फिर सर्च करेंगे इसमें बहुत सारे, यहाँ पे देख सकते हो आप बहुत सारे ऑप्शंस हैं, fifteen panel form work, eighteen panel form work, thirty वाला है, टू सेवेंटी वाला है। इसमें सब में सर्च करेंगे तो यहाँ पे शायद हमें हंड्रेड हंड्रेड का मिल जाए। तो अभी मैंने देखा नहीं है पूरा, तो उसमें ये देख सकते हो आप यहाँ भी है पैनल थर्टी, पैनल सिक्सटी, इसमें सर्च करना होगा हंड्रेड हंड्रेड का चाहिए तो। तो हम लोग अभी सिर्फ यही वाला यूज़ कर लेते हैं। तो ये ये हमने पैनल लगा दिया इसका। उसके बाद इसको क्लोज़ कर लेते हैं, स्केप कर लेते हैं, दो बार स्केप कर लेंगे। उसके बाद लेवल वन में चले जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये क्या है, ये वॉल से टच नहीं है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, मूव कर लेंगे इसको। ये टच हो गया वॉल से। अब यहाँ पे थोड़ा छोटा सा बच गया तो हम लोग छोटा वाला पैनल ये लगा देंगे, मॉडिफिकेशन वाला। मॉडिफिकेशन वाला साइज़ का हम लोग यहाँ पे एक पैनल लगा देंगे। उसके बाद क्या है, ये आउट साइड के लिए सिर्फ इसको ही हम लोग क्या कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। डायरेक्ट कॉपी किया, कॉपी कर सकते हैं या फिर इसको मिरर इमेज का बना सकते हैं। मिरर करने के लिए पहले हम लोग एक रेफरेंस लाइन बनाना होगा। तो रेफरेंस लाइन बनाने के लिए आर्किटेक्चर में जाते हैं, लाइन हमें बनाना है तो ग्रिड का यूज़ कर लेते हैं, ग्रिड का यूज़ कर लेते हैं लाइन से। तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, एक लाइन बना लेते हैं, रेफरेंस लाइन। ये ग्रिड है इसलिए इसमें one two three four grid जितना बनाएंगे उसमें कंटिन्यू वन टू थ्री फोर आएगा, और दूसरा साइड से बनाएंगे तो उसमें ए बी सी डी करके आएगा। तो अब हम लोग करते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल प्रेस किया और सबको सेलेक्ट कर लेते हैं। कंट्रोल प्रेस किया, इसको सेलेक्ट कर लिया, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। अभी क्या करेंगे, इसको मिरर करेंगे, मिरर, और ये है मिरर ड्रॉ एक्सिस, ये मिरर पिक एक्सिस। तो मिरर पिक एक्सिस वाला, क्योंकि हमने एक एक्सिस बना लिया है तो मिरर किया हमने, ये एक्सिस हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। ये आप देख सकते हो मिरर हो गया। देख अब इसको थ्री डी व्यू में आप देख सकते हो, ये थ्री डी व्यू इसका हो गया। तो हम लोग रोटेट कर लेते हैं थोड़ा सा, ये आप देख सकते हो ये थ्री डी व्यू इसका हो गया। तो ये रहा अपना mivan का, ये हमने shuttering थ्री डी बनाना देख लिया किस तरह से बनता है। वैसे ही सेम प्रोसेस हम लोग सब के लिए करेंगे, पूरे वॉल के लिए करेंगे। उसके बाद इसका बच गया अब डेक लेआउट बनाना। तो हम लोग डेक लेआउट नेक्स्ट वीडियो में भी देख लेंगे। तो ये mivan shuttering कंप्लीट हो जाएगा। इसको भी, इसको हम डायरेक्ट फैब्रिकेशन के लिए इसको क्या करते हैं, डायरेक्ट इसको लेवल वन ये वाला हम लोग डिटेल दे सकते हैं, या फिर इसको हम लोग ड्राफ्ट वाला, इसको हम लोग ड्राफ्ट वाला में जा कर के उसको दे सकते हैं। ये वाला पे इसको हम लोग दे सकते हैं, ये वाला शीट इसका दे सकते हैं डायरेक्ट। तो ये इससे मैन्युफैक्चर हो जाएगा कि इसमें, लेकिन हाँ सब में ये डायमेंशन डालना होगा कि सिक्स हंड्रेड का है।
तो आज के वीडियो में हमने इतना देख, इतना तक देख लिया। अभी नेक्स्ट वीडियो में बच गया अपने पास सिर्फ डेक का लेआउट बनाना बच गया, थ्री डी लेआउट, डेक का थ्री डी लेआउट बच गया बनाना। Thank you, channel subscribe करें।